हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो डे टू डे प्रैक्टिस में, क्लिनिक में लोग उसके साथ आते हैं या फिर लोगों ने सोशल मीडिया पे भी आप देखेंगे, इवन I feel कि लोगों ने मैसेज किया, लोगों ने ये कंटिन्यूसली एक क्वेरीज रखी है और जो यंगस्टर्स हैं उनकी ये क्वेरीज है, उनका एक कन्फ्यूज़न है। तो आप इसको आज हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, इसके बारे में हम एक क्लैरिटी लाने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपकी कोई क्वेरीज है तो आप लिख सकते हैं। तो आज हम ये बात करेंगे क्या masturbation से, क्या हैंड प्रैक्टिस करने वाली जो समस्या है, यानी masturbation करने से, हैंड प्रैक्टिस करने से क्या किसी को पीएमई यानी प्री मेंस्ट्रुअल इजैकुलेशन की समस्या आ सकती है, यानी शीघ्रपतन की जो समस्या है, जो अर्ली डिस्चार्ज होने का जो मसला है, जो ड्यूरेशन कम रहती है उसका जो मसला है, क्या इसका कोई डायरेक्टली हमारे हैंड प्रैक्टिस करने वाली प्रक्रिया से संबंध है? यदि मैं इसको क्लियरली क्लिनिकली देखूं तो क्लिनिकली इसका डायरेक्टली कोई संबंध या फिजियोलॉजिकली या हार्मोनली तो नहीं होगा, लेकिन यस इसका इनडायरेक्टली संबंध है। और इसके होने से यानी जो लोग बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हैंड प्रैक्टिस करते हैं वो कहीं ना कहीं उस हैंड प्रैक्टिस करने के साथ साथ उनके अंदर एक एंजाइटी, एक फियर, एक एग्रेशन, एक अर्ली मतलब उनको इमीडिएटली वो प्रोसेस ख़त्म करना है और एक हड़बड़ाहट और एक स्पीड के साथ उस चीज़ को करने की जो आदत है वो आपके brain को पड़ जाती है। यानी आप दिमागी रूप से, शारीरिक रूप से एक काम को उस तरीके से करते हैं, बहुत हड़बड़ाहट में, बहुत फास्ट करते हैं, बहुत स्पीड से करते हैं और उसको आप as soon as possible early उसको ख़त्म करना चाहते हैं। तो ये जो प्रक्रिया है, जिस तरीके से हमने उसको इतने लंबे समय तक, इतने लंबे टाइम तक, इतने आ, सालों तक किया है, अब हमारा दिमाग और हमारा शरीर उसी तरीके से विकसित हुआ है और हम आज भी उसको उसी तरीके से परफॉर्म करते हैं। तो क्लियरली जो अर्ली डिस्चार्ज का मसला है वो आपकी हैंड प्रैक्टिस की आदत से डायरेक्टली लिंक है। उससे आपको एक एंजाइटी आती है उस समय पे, और सेक्स से पहले जो एक एंजाइटी, एक डिप्रेशन, एक प्रेशर आप अपने ऊपर जो लोड करते हैं उसके कारण ये सब देखा जाता है। एक पार्ट है। और दूसरा जो पार्ट है कि जिस तरीके से, जिस मेथड से हमने उस चीज़ को एग्जीक्यूट करना शुरू किया था when we was young या फिर जब हम टीन एज में थे, तो उस वही प्रक्रिया, वही क्लॉक, वही एक फिजियोलॉजिकल रिएक्शंस आज भी हम ड्यूरिंग इंटरकोर्स देखते हैं और वो हमारा ब्रेन, हमारा शरीर सब कुछ उसी तरीके से काम करता है। तो वो आदत इसको डायरेक्टली बढ़ाती है, डायरेक्टली वो हैबिट रेस्पॉन्सिबल है इसके लिए। तो अब हमें सिंपली उस हैबिट को स्लो डाउन करना है, उस हैबिट को चेंज करना है। वो हैबिट यदि एक टाइम तक आप चेंज करेंगे, चेंज करेंगे उस प्रैक्टिस को आप थोड़ा सा स्लो डाउन करेंगे, बीच-बीच में आप उसको होल्ड करेंगे, तो आपका ड्यूरेशन लंबा होगा और वो प्रॉब्लम नेचुरली ठीक हो जाएगी। Thank you very much and take care yourself.